Hello friends, welcome to FSC channel. दोस्तों एफएससी चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों ये वीडियो लेकर आया हूं अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ के बारे में। जैसा कि भर्तियों का सिलसिला रुका हुआ है और फिलहाल में जैसा कि छात्र प्रदर्शन कर रहे थे संविदा को लेकर, वैकेंसी को लेकर, देर जो भी रिजल्ट बन रहे हैं अभी तक जारी नहीं हुए, इन सारी चीज़ों को लेकर छात्रों में हर जगह इलाहाबाद, लखनऊ, कानपुर, हर जगह के स्टूडेंट परेशान है। और सबसे यही मतलब अपील हो रही है कि अभी तक कोई भी जानकारी नहीं मिली, लेकिन इस सभी के बावजूद, प्रदर्शन के बावजूद यहाँ पे योगी आदित्यनाथ जी का, जो हमारे माननीय सीएम जी हैं, इनके द्वारा ट्वीट किया गया था फेसबुक से लेकर ट्विटर तक कि हमारे युवा साथियों में प्रतिभा है, क्षमता है, मेधा है। वर्तमान गवर्नमेंट ऑफ यूपी सभी को बिना भेदभाव के समान अवसर उपलब्ध करा रही है। सभी विभागों में रिक्त पदों पर चयन की प्रक्रिया शीघ्र प्रारंभ होगी। हमारा प्रयास है कि आगामी छह माह में सभी विभागों में चयन प्रक्रिया को संपन्न करा लिया जाए। अब दोस्तों ये बात कहाँ तक साबित होती है ये तो अब माननीय योगी जी जानते होंगे, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी भर्ती कितना भी तेजी से करवाया जाए तो कम से कम समय लगेगा, तब भी एक साल लग जाएगा। लेकिन यहाँ पे इन्होंने छः माह में सभी विभागों में चयन प्रक्रिया को संपन्न कराने के लिए आदेश दे दिए हैं और इनको तो केवल आदेश देना है, कब तक इस पे अधिकारी वर्ग के लोग जितने भी हैं इस पे एक्शन लेते हैं ये तो वही लोग जानते होंगे। लेकिन इनसे जो उम्मीद लगाई गई थी उस उम्मीद पे तो खरे नहीं उतरे हैं और आपके देख सकते हैं कि लगभग तीन साढ़े तीन साल समय ख़त्म हो गया और सभी बच्चे जो भी हैं तैयारी कर रहे हैं और सरकारी सरकारी नौकरी के सपना देख रहे हैं, वो लोग इंतज़ार में ही हैं कि कब रिजल्ट आएगा कब नहीं आएगा। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे JUNIOR ASSISTANT 2019 के कट ऑफ के बारे में, साथ ही उसका रिजल्ट कब तक आ सकता है इसी पे चर्चा होगी। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है सभी विभागों में रिक्त पदों के सापेक्ष नियुक्ति प्रक्रिया को शीघ्र पूरा करने के लिए विभागों की रिक्तियों के आंकड़े कल तक उपलब्ध कराने के लिए निर्देश दिए गए हैं। चयन प्रक्रिया में सूचिता और पारदर्शिता हमारी नीति है और इसे प्रत्येक दशा में सुनिश्चित किया जाए। चलिए ठीक है, यहाँ तक तो बातें समझ में आती हैं। हम छः माह नहीं, हम एक साल का इंतजार करेंगे, लेकिन दोस्तों ये सारी चीज़ें कंप्लीट होनी चाहिए एक समय, सही समय पे। ऐसा नहीं है कि रिजल्ट तो आ जाता है, ज्वाइनिंग नहीं आती है, या फिर किसी कारणों की वजह से हाई कोर्ट कोर्ट में चली जाती है वैकेंसी। तो भर्तियां तो निकल रही हैं, लेकिन इतना ज़्यादा लटका दिए जा रहे हैं कि कुछ भी उसका अता पता नहीं चल रहा है। एक टाइम के अनुसार वैकेंसियों को कंप्लीट करना चाहिए कि इस डेट को आपका विज्ञापन आएगा, यहाँ इस डेट तक कंप्लीट कर लीजिए फॉर्म को, इस डेट को एग्ज़ाम होगा, इस डेट को आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो मेहनत भी जो होता है हम लोग के द्वारा, ये भी समझ लीजिए कि हर एक स्टूडेंट परेशान है और उसका मन भी लगता है पढ़ाई करने में, लेकिन इतनी ज़्यादा ढिलवाई है कि कोई भी मेहनत करने से कतरा रहा है, सोच रहा है रिजल्ट आएगा नहीं, रिजल्ट आएगा तो कोर्ट जाएगी वैकेंसी, और कुछ भी उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है।
लेकिन इस ट्वीट के ज़रिए अब थोड़ी सी तेज़ी आ रही है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में। और जैसा कि अभी दो दिन पहले आपको पता होगा कि एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट का जो रिजल्ट जारी हुआ है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से, इससे उम्मीद लगाई जा रही है कि अब धीरे धीरे रिजल्ट का सिलसिला तेज से रूप धारण करेगा। तो उम्मीद है कि अब जो भी स्टूडेंट बचे उचे हुए हैं, जितने भी रिजल्ट रुके हैं, एक दो महीने के अंतर्गत सभी आ जाएंगे। लेकिन दोस्तों इसमें हम बात करेंगे JUNIOR ASSISTANT 2019 की, और कब तक रिजल्ट आएगा, एक महीने तक मान के चला जा रहा है, लगभग अक्टूबर तक रिजल्ट आ जाने चाहिए। उम्मीद यही लगाई जा रही है, सभी स्टूडेंट में यही चर्चा है। दोस्तों हम बात करते हैं इसके CUT OFF की। तो जो भी स्टूडेंट जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनके जो भी 40 मार्क्स यदि बन रहे हैं, यानी कि 80 क्वेश्चन उनके सही हैं काट पीट कर, तो समझ लीजिए आप सेफ जोन में हैं और अपनी टाइपिंग बेहतरीन ढंग से तैयारी कीजिए, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग है और इसमें दोनों को आपको मेंटेन करके चलना है, एक्यूरेसी सही होनी चाहिए। ओबीसी का लगभग इसी के समकक्ष जा रहा है, लेकिन 38 रखा हूँ, लेकिन आप 40 और 38 के बीच में मानकर चलिए, इतना ही जाएगा। एससी कैंडिडेट 36 प्लस जो भी हैं वो लोग टाइपिंग बेहतरीन ढंग से तैयारी करते रहें। एसटी के 34 प्लस, ईडब्ल्यूएस के भी आप मानकर चलिए कि एससी ओबीसी के बीच में रह सकता है। तो दोस्तों आप यदि टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे अच्छी बात है, नहीं कर रहे हैं तो आप रिजल्ट का इंतज़ार मत कीजिए, क्योंकि गवर्नमेंट है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे चुनाव के वजह से ब-, जितनी भी भर्तियाँ रुकी हुई हैं वे फाइनल भी हो सकती हैं, तो इस वजह से आप थोड़ी सी भी लापरवाही न बरतें। हाँ, इतने मार्क्स यदि कम है तो भी टाइपिंग करते रहिए, दो चार नंबर इधर उधर है, आगे पीछे है तो भी करते रहिए। आपके पास वजह नहीं होना चाहिए कि मैंने टाइपिंग नहीं स्टार्ट किया था। और दोस्तों आगामी आने वाली जो भी एग्ज़ाम्स हैं, अभी तो जैसे कि रेलवे का बचा हुआ है और इसके साथ ही एसएससी के एग्ज़ाम्स भी होने वाले हैं अगले माह से, जो भी बचे हुए हैं सीएचएसएल के, तो इन सब की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो बेहतरीन ढंग से करते रहिए। और इस, इससे रिलेटेड अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड से रिलेटेड कोई भी आपके मन में सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर, बाय बाय।